Welcome back. आज हम सीखेंगे मॉडुलस को। मॉडुलस क्या होता है और ये कैसे काम करता है। पहले यही चीज़ समझाने के लिए मैं आपको हमारा जो पहला टूल हमने सीखा था एक्सेल, उसमें लेके जाता हूँ और वहाँ पे मैं आपको ये चीज़ मैनुअल तरीके से समझाने की कोशिश करता हूँ। फिर हम यहाँ पर आके मॉड का किस तरह से करना है वो यूज़ करते हैं। देखें, जब भी हम कुछ डिवीज़न करते हैं तो क्या होता है, एक डिवाइडर होता है, एक डिवाइडेंट होता है और एक रिमाइंडर होता है। जैसे मिसाल के तौर पे अगर मैं हंड्रेड को टू से डिवाइड करूं तो मेरा आंसर क्या आता है, सॉरी हंड्रेड डिवाइडेड बाई टू, मैं हर दफ़ा एक की एक्स्ट्रा प्रेस कर देता हूँ, फिफ्टी, यानी कि फिफ्टी और टू का मल्टीप्लिकेशन हंड्रेड बनता है, पॉइंट में बात नहीं जाती। लेकिन अगर यही हंड्रेड मैं थ्री से डिवाइड कर दूं तो मेरा रिजल्ट क्या आएगा, thirty three point three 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 three. इसका मतलब यह है वो जो पॉइंट के बाद वाली बात है ना, वो कोई रिमाइंडर है, वो बाकी अमाउंट बच गई है जो कि डिवाइड नहीं हो सकती थी। वो रिमाइंडर वैल्यू हमने कैसे लेनी है, उसको हम कहते हैं मॉड, मॉडुलस। अब वो कैसे निकालना है, एक्सेल के अंदर तो बड़ा सिंपल था, आप लोगों को ऑलरेडी आइडिया है। हम एक फंक्शन था मॉड, वो यूज़ करते थे, नंबर देते और डिवीजर देते तो हमें पता चल जाता कि वन इसका मॉडुलस है। अगर मैं इसको फोर करूँगा तो फिर ज़ीरो हो जाएगा, अगर मैं इसको फाइव करूँगा तो फिर ज़ीरो हो जाएगा, सिक्स करूँगा तो फोर हो गया, सेवन किया तो टू हो गया, एट किया तो ये चेंज होता है। अब चलते हैं आर में वापस। आर में इसके लिए क्या यूज़ किया जाता है, सबसे पहले उसी तरह से हम चूँकि आर स्क्रिप्ट में काम करते हैं, कर रहे हैं, तो हमने उसमें कोड उसी तरह से लिखना शुरू करना है। पहले हम डिक्लेयर करेंगे नम वन, और नम वन को हम एक वैल्यू असाइन कर देते हैं जो कि अगेन वही हंड्रेड जो एक्सेल में हमने ट्राई की, और इसको हम कर देते हैं एग्जीक्यूट। हमारी नम वन के अंदर वैल्यू हंड्रेड स्टोर हो गई है। अगर आप इसको चेक करना चाहें तो प्रिंट में जाके इसको चेक कर सकते हैं। ये देखिए नीचे प्रिंट का रिजल्ट आ रहा है आपके पास, हंड्रेड इसकी वैल्यू आ गई है। अच्छा, अब नम वन का आपने मॉडुलस कैसे निकालना है, यहाँ पे हम लिखते हैं जी एम ओ डी, और एम ओ डी को हम असाइन करते हैं, लेट से थ्री एक वैल्यू असाइन कर दी है। इसको भी मैं एग्जीक्यूट कर देता हूँ कंट्रोल एंटर से, या रन पे क्लिक करें, शॉर्टकट की कंट्रोल एंटर है। पता नहीं मैंने आपको पहले बताया या नहीं बताया, लेकिन अगर नहीं भी बताया तो याद कर लीजिएगा। अच्छा, अब नम वन के अंदर हमने एक वैल्यू स्टोर की हंड्रेड और मॉड के अंदर एक वैल्यू स्टोर की थ्री, उसको हम एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं। R E S U L T result, और रिजल्ट को हम असाइन करते हैं। यहाँ पे हम कोई मॉड कुछ भी नहीं लिखने जा रहे, बड़ा सिंपल सा मेथड है। हम लिखेंगे जी नम वन, उसके बाद हम दो दफ़ा परसेंटेज साइन देंगे और उसके बाद मॉड लिख देंगे।
और इसको कर देंगे एग्जीक्यूट। अब रिजल्ट करें ज़रा प्रिंट को, प्रिंट एक्सेल में जब हमने थ्री के साथ मॉड निकाला था तो हमारा रिजल्ट आया था वन, और यहाँ पर भी देखें हमारा जवाब वन ही आया है। इसी तरह से अगर मैं इसकी वैल्यू चेंज कर देता हूँ, लेट्स से मैं इसको टू करूँ और ये सारा कोड रन करूँ तो मेरा रिजल्ट आएगा ज़ीरो, मेरा रिजल्ट आएगा ज़ीरो। अगेन टू की बजाय लेट्स से मैं कर देता हूँ इसको सिक्स और फिर मैं सारे का सारा कोड एग्जीक्यूट करूँगा तो मेरा रिजल्ट आ गया फोर। सो आई होप कि मॉडुलस ऑपरेटर का आपको जो है वो आइडिया हो गया होगा ये कैसे काम करता है। uh, दो परसेंटेज साइन के साथ आप जब काम करेंगे तो डेफिनेटली आप मॉडुलस निकाल लेंगे। आज की वीडियो में इतना ही, देखते रहें और आई होप कि ये सारी चीज़ें आपको बड़े अच्छे से समझ में आ रही होंगी और आप इसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं। Coding is all about the practice.